इस वीडियो में हम इस पार्ट की practice करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर एक पार्ट है, सारे डायमेंशन हमें यहाँ पर दिए गए हैं। तो यहाँ से अब स्टार्ट कहाँ से करना है, तो यहाँ पर आप एक तो इन सर्कल से स्टार्ट कर सकते हो या फिर इन सर्कल से स्टार्ट कर सकते हो। ज़्यादा अच्छा होगा कि यहाँ पर सेंटर से आप स्टार्ट करो क्योंकि मेन पोर्शन यहीं पर है इस पार्ट का। तो यहाँ पर हम सारे सर्कल्स ड्रॉ कर लेते हैं। जनरली यहाँ पर मुझे तीन सर्कल नज़र आ रहे हैं, एक, दो और यहाँ पर तीन। तो फर्स्ट जो सर्कल है डायमीटर ट्वेल्व का है, सेकंड जो सर्कल है डायमीटर ट्वेंटी सिक्स का है और थर्ड जो सर्कल है डायमीटर फोर्टी का है। तो ट्वेल्व, ट्वेंटी सिक्स एंड फोर्टी के तीन सर्कल हम लोग यहाँ पर बना लेते हैं। चलिए AutoCAD में आते हैं। तो यहाँ पर मैं AutoCAD में आ गया, अब ले लेता हूँ सी एंटर, सेंटर दे देंगे, डी एंटर, ट्वेल्व, ट्वेल्व एंटर। तो ट्वेल्व डायमीटर का एक सर्कल बहुत ही ज़्यादा छोटा नज़र आ रहा है, तो आप अपने माउस से माउस के स्क्रॉल बटन को डबल बार प्रेस कीजिए, सर्कल जो है आपके सामने आ जाएगा। तो इसे जूम आउट कर लीजिए थोड़ा छोटा। तो drawing को कंट्रोल करना आपको आना चाहिए, ये सारी चीज़ें। अब डायमीटर ट्वेल्व हो गया, डायमीटर ट्वेंटी फोर, अब देखते हैं आप ट्वेंटी सिक्स है डायमीटर एंड फोर्टी। तो अगेन स्पेस रिपीट करेंगे, सॉरी सी एंटर, सेंटर दे देंगे, डी एंटर, डी एंटर करने के बाद यहाँ पर हम ट्वेंटी सिक्स डाल देंगे, एंटर, स्पेस करके सर्कल को रिपीट करेंगे, सेंटर दे देंगे, डी एंटर, फोर्टी डायमीटर, एंटर। तो यहाँ पर हमने तीनों सर्कल यहाँ पर ड्रॉ कर लिए हैं। अब हम ये वाला ड्रॉ करने के बाद इस साइड का पोर्शन ड्रॉ करने की कोशिश करें। तो ये वाला पोर्शन ड्रॉ करने के लिए हमें इनका सेंटर यहाँ पर देखना पड़ेगा। तो ये 97 mm पे सेंटर है, तो हम इन सर्कल के सेंटर से ट्रैक करेंगे 97 और एक 10 रेडियस का सर्कल बनाएंगे या फिर 4 रेडियस का। तो यहाँ पर 97 मैं ट्रैक करता हूँ, तो सी एंटर, अब सेंटर में जाएंगे इस सर्कल के और साइड में आ जाएंगे, तो इस तरह से ट्रैकिंग लाइन हो जाएगी। और ये ट्रैकिंग लाइन के लिए आपको याद रखना है कि आपको ऑब्जेक्ट स्नैप ट्रैकिंग को ऑन रखना है। यहाँ पर object snap tracking F eleven shortcut है, इसे ऑन कर लीजिए, तभी ये ट्रैक होगा। और ट्रैक करते वक्त आप जूम इन जूम आउट नहीं करना है। जैसे जूम इन करेंगे तो ये ट्रैकिंग चली जाएगी, देखिए चली गई ट्रैकिंग। तो जूम इन जूम आउट नहीं करना है आपको, एक बार ऐसे पॉइंट पे जाना है, साइड में आ जाना है। अब यहाँ पर डाल दीजिए 97 एंटर, और यहाँ पर डाल दीजिए 4 रेडियस का एक सर्कल था, 4 एंटर, और दूसरा सर्कल था वो 10 रेडियस का था। तो स्पेस करके रिपीट करेंगे, सेंटर दे देंगे, 10 रेडियस एंटर। तो दोनों सर्कल के सर्कल्स मैंने बना लिए हैं। अब दोनों सर्कल से यहाँ पर हमें स्ट्रेट हॉरिजॉन्टल लाइन बनानी है। तो इन लाइंस को बनाने के लिए मैं डायरेक्टली यहाँ पर एक सेंटर लाइन ड्रॉ कर सकता हूँ और ऑफसेट कर सकता हूँ, या फिर डायरेक्टली भी बना सकते हो। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर इस तरह से कर दूँ एल एंटर, और इस पॉइंट से यहाँ तक इस तरह से मैं ड्रॉ कर दूँ हाफ लाइन। अब ये हाफ लाइन ड्रॉ करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर फिलेट है राउंड 8 रेडियस का। तो अब मैं ये फिलेट कर दूंगा। तो इस फिलेट के लिए मैं क्या करूँगा, देखिए एफ एंटर, आर एंटर, और यहाँ पर एट एंटर। अब यहाँ पर इस सर्कल पे क्लिक और इस लाइन पे क्लिक। देखिए ऑटोमेटिकली ये जो लाइन है एक्सटेंड हो गई अप टू सर्कल। तो इस तरह से फिलेट से आप एक्सटेंड कर सकते हो, आपको पता ही होगा। तो ये फिलेट भी हो गया, एक्सटेंड भी हो गई हमारी लाइन। अब नीचे की लाइन हॉरिजॉन्टल है तो इसे भी मैं ले लेता हूँ एल एंटर, और यहाँ से मैं कुछ अंदर तक इस तरह से ड्रॉ कर लेता हूँ और एक्स्ट्रा पोर्शन ट्रिम कर देता हूँ। फिलहाल के लिए यहाँ पर ट्रिम मैं फिलेट नहीं करूँगा क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पर जो फिलेट है, क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पर जो फिलेट है वो इस सर्कल के साथ नहीं बल्कि इस सर्कल के साथ है। तो इस सर्कल को ड्रॉ करने के बाद ही मैं ये फिलेट करूँगा। तो फिलहाल के लिए मैं इसे इसी तरह से रख देता हूँ। हो सकता है तो आप ये भी ट्रिम कर दीजिए और इसे भी आप ट्रिम कर सकते हो। तो इस तरह से पहले पार्ट हमने बना लिया है। क्लीन रखने की कोशिश कीजिए अपने drawing को ज़्यादा से ज़्यादा, आपका काम फास्ट होगा। सबसे फास्ट मेथड आपको मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पर, और सिंपल भी। अब ये इलोंगेटेड होल हमें बनाना है। ये होल यहाँ पर नजर आ रहा है, इसे इलोंगेटेड होल बोलते हैं। सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है यहाँ पर 57, तो सेंटर टू सेंटर 57 डिस्टेंस है। तो क्या कर सकते हैं हम लोग, तो यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ कि सिंपली एक सर्कल बना सकता हूँ सी एंटर, इसके सेंटर को ट्रैक करके, इसके सेंटर को ट्रैक करेंगे 57 पे एंटर, और यहाँ पर 4 रेडियस का एक सर्कल बना देंगे। अब लाइन और इसके क्वाड्रेंट से क्वाड्रेंट तक एक लाइन ड्रॉ करेंगे, स्पेस, फिर से स्पेस रिपीट करने के लिए इस होने के बाद स्पेस, स्पेस से आप एग्जिट भी कर सकते हो कमांड को, स्पेस से आप रिपीट भी कर सकते हो, एंटर से आप एग्जिट कर सकते हो, एंटर से भी आप रिपीट कर सकते हो। तो एंटर और स्पेस का काम AutoCAD में सेम होता है, तो ज़्यादा कंफ्यूज मत होइए। तो यहाँ पर, यहाँ पर एलोंगेटेड होल हमारा है। अब हम इस पोर्शन की तरफ जाते हैं, ये पोर्शन हमें बनाना है। तो इस पोर्शन के लिए सबसे पहले तो हमें ये वाला एक लाइन चाहिए, ये वाला और ये वाला, क्योंकि ये लाइन पे ये सर्कल्स हैं, तो इसे हमें बनाना ही पड़ेगा, ये लाइन और ये लाइन। तो ये लाइन का एंगल देख लेते हैं, हॉरिजॉन्टल से जो दिया गया है वो 60 डिग्री पे है, तो हॉरिजॉन्टल से 60 डिग्री पे ये लाइन और यहाँ से 90 डिग्री पे ये लाइन। तो ले लेते हैं हम लोग दो लाइन्स यहाँ पर। तो यहाँ पर एक चाहो तो एक सेंटर लाइन ड्रॉ कर लीजिए, लाइन लेके ट्रैक करके इस तरह से एक सेंटर लाइन इस तरह से ड्रॉ कर लीजिए। ये हो गया। अब हम आ, इसे ही रोटेट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसे ही रोटेट कर सकते हैं, या फिर आप अगर ये ड्रॉ नहीं करते हो तो एक डायरेक्टली लाइन भी ड्रॉ कर सकते हो आप सिक्सटी डिग्री में। जैसे कि अगर मैं एल फॉर लाइन लेता हूँ सेंटर पॉइंट से, सेंटर पे क्लिक, अब इस तरह से जाता हूँ मैं आगे की तरफ। अब यहाँ पर लेंथ दिखा रहा है और एंगल भी शो कर रहा है, तो टैब प्रेस कीजिए एंगल पे आने के लिए, देखिए आपको याद रखना है कि हम यहाँ पर डायनेमिक इनपुट ऑन करके काम कर रहे हैं, इसलिए ये सारी वैल्यूज़ हमें डिस्प्ले कर रही है यहाँ पर। अगर आप इसे ऑफ रखेंगे तो ये वैल्यूज़ यहाँ पर शो नहीं करेंगे, आपके सब यहाँ पर शो करेगा कमांड लाइन पे। तो डायनेमिक इनपुट को ऑन रखेंगे तो आपको ये वैल्यूज़ शो करेंगे। तो यहाँ पर ऊपर की तरफ एंगल हम डाल सकते हैं। अगर पॉजिटिव डालोगे तो एंटी क्लॉकवाइज आएगा, निगेटिव डालोगे तो क्लॉकवाइज जाएगा। तो फिलहाल हमें क्लॉकवाइज जाना है नीचे की तरफ, तो हम यहाँ पर निगेटिव में वैल्यूज़ डालेंगे। तो माइनस आपको यहाँ पर 60 डिग्री डालना पड़ेगा क्योंकि हम यहाँ पर क्लॉकवाइज जा रहे हैं। तो AutoCAD में माइनस डालोगे तो क्लॉकवाइज रोटेशन होगा और प्लस में डालोगे तो एंटी क्लॉकवाइज होगा। तो माइनस सिक्सटी एंटर, तो देखिए नीचे की तरफ माइनस सिक्सटी डिग्री पे आ गया है। अगर चेक करना है आपको तो एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनाइए और यहाँ से आप एंगल चेक कर लीजिए, एंगुलर इस लाइन से इस लाइन तक, देखिए ये हॉरिजॉन्टल से 60 डिग्री। या फिर आप हॉरिजॉन्टल को लेके और फिर उसे भी रोटेट कर सकते हो। रोटेट आपको पता ही होगा कमांड। तो यहाँ पर अब मैं इसे रोटेट ही करने वाला हूँ, सिंपल रोटेट। तो यहाँ पर मैं सिलेक्ट करता हूँ आर ओ एंटर, और बेस पॉइंट यहाँ पर हम इस, इस पॉइंट को देंगे क्योंकि ये पॉइंट फिक्स रहना चाहिए यहीं पर, इस पॉइंट को बेस पॉइंट। अब मुझे अगेन क्लॉकवाइज जाना है 90 डिग्री, तो माइनस नाइन्टी डिग्री डालूंगा यहाँ पर, मगर कॉपी को क्लिक करके यहाँ पर कॉपी पर क्लिक करना है और उसके बाद माइनस नाइन्टी डालना है, minus ninety, minus ninety degree enter. ये अगर मैं हम कॉपी पर क्लिक नहीं करते तो ये लाइन रोटेट हो जाती, मतलब इस तरह का कुछ रिजल्ट आपको मिलता, मगर ऐसा नहीं चाहिए था हमें, ये भी लाइन चाहिए, इसकी कॉपी यहाँ पर तैयार होनी चाहिए। तो हमने दोनों लाइन यहाँ पर ले लिए, तो ये दोनों लाइन हमें मिल गए हैं सेंटर लाइन। अब बाकी के सर्कल्स हम लोग ड्रॉ करते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले इसे ड्रॉ करने के लिए हम ये वाला सर्कल ड्रॉ करेंगे जो मिडल का रेडियस दिया गया है 30 रेडियस, इसका भी सेंटर यहीं पर है। तो जनरली सेंटर्स एक ही होते हैं, सी एंटर। अब यहाँ पर सेंटर दे दिया, अब यहाँ पर जो है वो 30 एंटर, ये 30 का मैंने सर्कल बना लिया। एक्स्ट्रा पोर्शन मैं ट्रिम कर देता हूँ पहले ही ताकि हमें कन्फ्यूजन ना हो। तो मैं सिर्फ इन दोनों के लाइन के बीच का सेंटर यहाँ पर रखूँगा मैं, तो ये रखा। अब हमें बाकी के सर्कल इसी से हमें फाइंड आउट करने हैं बाकी के सर्कल। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे ये, ये सर्कल्स हम लोग? तो देखिए ये वाला रेडियस हमें दिया गया है यहाँ पर 4, तो डायरेक्टली ये बना लेते हैं हम लोग 4 रेडियस का यहाँ पर सर्कल। तो C enter 4 radius, C enter, centre दे दिया 4 एंटर 4 एंटर, स्पेस करके रिपीट करेंगे, सेंटर दे देंगे और फिर से स्पेस।
तो ये हो गया हमारा सर्कल्स हमने बना लिया है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखिए सी एंटर सेंटर दे देंगे यहाँ पर और सर्कल ड्रॉ करेंगे, इस पॉइंट पर क्लिक करेंगे बिल्कुल परपेंडिकुलर। तो एक सर्कल हो गया, स्पेस रिपीट करेंगे, फिर से सेंटर दे देंगे और यहाँ तक हम ड्रॉ करेंगे। अब इसे भी हम ट्रिम कर देंगे एक्स्ट्रा जो हमें नज़र आ रहा है यहाँ पर। drawing को ज़्यादा से ज़्यादा क्लीन रखना है यहाँ पर। इनिशियल स्टेज में आप कंफ्यूज हो सकते हो, तो बिगिनर्स के लिए मैं रिकमेंड करूँगा कि drawing को हमेशा क्लीन रखिए, ज़्यादा यहाँ पर ज्योमेट्रीज नहीं नज़र आनी चाहिए। देखिए इजीली ये वाला स्लॉट हमारा बन गया है। इसे हम लोग सर्कुलर इलोंगेटेड होल बोलते हैं। तो सर्कुलर इलोंगेटेड होल हमने बना लिया यहाँ पर। तो यहाँ पर अब मैं नेक्स्ट यहाँ पर पोर्शन बनाने वाला हूँ, ये वाला सर्कल। तो ये वाले सर्कल के लिए हमें ये वाला सर्कल बनाना पड़ेगा। ये वाला देखिए नाइन रेडियस का है, बना लेते हैं, सेंटर यहीं पर होगा। तो यहाँ पर नाइन रेडियस का हम सर्कल बनाते हैं, सर्कल नाइन एंटर और स्पेस यहाँ पर भी स्पेस। अब सी एंटर, सेंटर दे देंगे ऊपर की तरफ यहाँ पर, और लास्ट सर्कल जो है यहाँ तक ड्रॉ करेंगे। ये आ गया हमारा। अब extra portion trim, T R double enter यहाँ पर और यहाँ पर, और ये जो एक्स्ट्रा यहाँ पर नज़र आ रहा है इसे डिलीट कर देंगे। अब अंदर का जो सर्कल है इसे भी हम क्लीन कर देते हैं ट्रिम करके, ये वाला, ये वाला, ये वाला और ये वाला। तो ये हो गया। अब यहाँ पर जो गैप बच रहा है इसमें फिलेट कर देना है हमें। देखते हैं फिलेट कितने का है। तो यहाँ पर देखिए फिलेट जो दिया गया है फाइव रेडियस का, यहाँ पर भी फाइव रेडियस का। तो फाइव फाइव का रेडियस का हम यहाँ पर फिलेट कर देते हैं और यहाँ पर जो है एट का कर देंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एट का है तो यहाँ पर भी एट का रखेंगे। तो फाइव फाइव का पहले कर लेता हूँ। तो यहाँ पर F enter for fillet, F enter, R enter, five enter. Multiple के लिए ये मल्टीपल। तो यहाँ पर मैं इन दोनों पे क्लिक करता हूँ तो फाइव का यहाँ पर फिलेट, ये शायद पूरा ट्रिम हो जा रहा है। देखिए सर्कल पूरा ट्रिम हो जा रहा है, तो हमें सेटिंग करनी पड़ेगी नो ट्रिम। ट्रिम की जगह यहाँ पर नो ट्रिम सेट कीजिए और उसके बाद फिलेट कीजिए इन दोनों में, ये देखिए, और फिर इन दोनों में भी ये फाइव का फिलेट आ गया। अब यहाँ पर छोटा सा फिलेट आपको देना पड़ेगा, तो देखते हैं एट का फिलेट यहाँ पर फिट होता भी है या नहीं। F enter, R enter, eight enter. मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर एट का फिलेट आएगा, तो यहाँ पर तो थोड़ी अब मुश्किल आ रही है, एट का फिलेट फिट नहीं हो रहा है यहाँ पर। तो हम पहले इसे ट्रिम कर लेते हैं, फाइव फाइव। तो ये फाइव का जो फिलेट है, अब यहाँ पर हमें छोटा फिलेट डालना पड़ेगा।
तो हम डाल देते हैं इसमें छोटा फिलेट। ये शायद मुझे लगता है कि इन दोनों सर्कल के बीच में नहीं, इस लाइन और इस सर्कल के बीच में है। तो एक बार हम लोग वो भी ट्राई करते हैं। F enter, R enter, five enter, इस सर्कल और इस लाइन पे ट्राई करते हैं। यस, इस तरह का फिलेट है वो, इसलिए हमें यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही थी। ये वाला मैं ट्रिम कर देता हूँ, टी आर डबल एंटर, ये वाला, ये वाला और ये वाला भी। तो डायरेक्ट दोनों में एक साथ अप्लाई कीजिए इस लाइन और इस सर्कल के बीच में, तो ये पूरी तरह से एक्यूरेट आ जाएगा। तो ये देखिए हमारा काम पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पर आपको सेंटर लाइंस ड्रॉ करने हैं, तो यहाँ पर आप सेंटर मार्क चाहिए और ये आ गए हमारे सेंटर लाइंस। इस लाइन को थोड़ा सा एक्सटेंड कर दीजिए और इन सबको आपको कलर करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ले लेते हैं सेंटर मार्क और यहाँ से कलर। अब डायमेंशंस डालने की बारी है, तो डायमेंशंस ले लेते हैं यहाँ पर लीनियर। तो फर्स्ट लीनियर डिस्टेंस यहाँ से तो इसके सेंटर तक, ये हो गया 97 डिस्टेंस। और भी यहाँ पर लीनियर डिस्टेंस मुझे लगता ज़्यादा है, 57 एक लीनियर है बस, बाकी ये रेडियस एंड डायमीटर है। और तो यहाँ से मैं सेंटर टू सेंटर 57। अब रेडियसेस डालते हैं यहाँ पर, रेडियस, तो इसकी जो रेडियस है वो है 8। तो इस तरह से मुझे शो नहीं करनी है, डी एंटर करेंगे, डायमेंशन स्टाइल, मॉडिफाई, और मॉडिफाई में हम टेक्स्ट में जाएंगे। टेक्स्ट में आने के बाद I S O standard कर देंगे, तो देखिए हॉरिजॉन्टल नज़र आएगा कुछ, पता नहीं चेंज नहीं हुआ, I think फिर से मैं डाल के देखता हूँ। रेडियस, इस पर क्लिक और यहाँ पर डाल देंगे D enter, modify, text ISO standard, ठीक है आईएसओ स्टैंडर्ड। शायद ये फिलेट रहने की वजह से प्रॉब्लम आ रही है, बाकी के डायमेंशंस हो सकता है कि सही नज़र आए। हाँ, ये अंदर हम लोग पुट कर रहे हैं, ये वाला ठीक आया, स्पेस, ये वाला भी हॉरिजॉन्टल हो गया, पता नहीं इसमें क्या प्रॉब्लम है, एक बार फिर से मैं ट्राई कर देता हूँ। नहीं, ये ऐसे ही आ रहा है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब डायमीटर्स ले लेते हैं इसमें, तो फर्स्ट डायमीटर ये वाला ट्वेल्व, ट्वेल्व डायमीटर हम लोग यहीं पर अरेंज कर देते हैं, 26, एंड इसके डायमीटर को हम लोग यहाँ पर, ये लाइन्स यहाँ पर आ रही हैं जिसकी वजह से थोड़ा कंजस्टेड हो रहा है, ये एरोज यहाँ से यहाँ तक। तो इसकी भी सेटिंग्स हैं डायमेंशन स्टाइल में, कैंसिल कर सकते हो। तो मॉडिफाई कर देते हैं, फिट में जाते हैं, draw dimension line between extension line, इसको आप अनचेक कर दीजिए, ओके कीजिए।
क्लोज कर दीजिए। तो ये सारे लाइंस आपके गायब हो जाएंगे, जिससे ये क्लीन नज़र आएगा। यहाँ पर भी डायमीटर। अब बाकी के बचे हुए रेडियसेस हम डाल देते हैं। ये वाला स्पेस फोर रेडियस, इनके भी रेडियस हम लोग डाल सकते हैं। सॉरी, ये वाला सेंटर का ओनली थर्टी रेडियस का है, ये वाला डाल सकते हो, और एक ये वाला भी डाल सकते हो फोर एम एम। तो ये डायमेंशन हमने डाल दिए हैं, इसे हम सेंटर में कन्वर्ट कर देते हैं। ये सेंटर में कन्वर्ट हो गया है। तो यहाँ पर लगभग हमने सारे डायमेंशंस डाल दिए हैं, बस एंगल बाकी है। तो यहाँ पर मैं एंगुलर ले लेता हूँ, हॉरिजॉन्टल से एंगल सिक्सटी स्पेस, ये वाला भी एंगल मैंने डाल दिया है यहाँ पर। तो ये देख सकते हो आप कि हमने यहाँ पर सारे डायमेंशंस कंप्लीट कर लिए हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।